एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चुनाव प्रशिक्षण के बारे में। चुनाव कराने के लिए पोलिंग पार्टी के सदस्यों को प्रशिक्षण कैसे दिया जाता है, उन्हें कैसे चुनाव कराने के लिए तैयार किया जाता है, आगे वीडियो में इसी के बारे में हम पूरी डिटेल में जानेंगे। पोलिंग पार्टी में अगर हम सुरक्षा कर्मियों को छोड़ दें तो उनके अलावा पीठासीन अधिकारी, मतदान अधिकारी, मतदान अधिकारी प्रथम, द्वितीय और तृतीय, इस तरह से चार सदस्य होते हैं। चारों का प्रशिक्षण होता है। कैसे प्रशिक्षण होता है आगे वीडियो में हम जानेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे कि इसी प्रकार की वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलते रहें। चुनाव प्रशिक्षण के लिए जिला स्तर पर एनआईसी में सभी कर्मचारियों के नाम अपडेट किए जाते हैं और नाम अपडेट करने के बाद उनके वेतन के आधार पर उन्हें पीठासीन अधिकारी, मतदान अधिकारी प्रथम, द्वितीय और तृतीय में बांटा जाता है और फिर उन्हीं के आधार पर उन्हें लेटर जारी किए जाते हैं। अब आपके सामने एक मैं लेटर दिखाता हूं कि कैसा लेटर वो होता है जो जारी किए जाते हैं। जिला स्तर पर नियुक्ति आदेश जारी किए जाते हैं। इसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं जिला निर्वाचन अधिकारी द्वारा एक पत्र जारी किया गया है। इसमें सबसे ऊपर दिया गया है विधानसभा सामान्य निर्वाचन 2022 पीठासीन एवं मतदान अधिकारियों के लिए नियुक्ति आदेश। उसमें कुछ अधिनियम और धाराओं के बारे में बताकर जो कर्मचारी है उनकी ड्यूटी लगाई जाती है और ऐसा आदेश जारी किया जाता है। उसमें पीठासीन अधिकारी या फिर जो भी कर्मचारी है उसका नाम और उसका कोड, बैंक की पूरी डिटेल जैसे बैंक की खाता और ब्रांच और उसके आईएफएससी कोड यहाँ पर दिया जाता है। कार्यालय का कोड भी आप यहाँ पर देख सकते हैं और साथ ही साथ प्रशिक्षण का क्या-क्या दिनांक है और किस कोड संख्या का किस दिन प्रशिक्षण होगा, पूरी डिटेल वहाँ पर मिलती है। कोड वार यहाँ पर जो है प्रशिक्षण के लिए डेट निर्धारित की जाती है और उसी डेट के अनुसार जो है कर्मचारी वहाँ पर जाकर प्रशिक्षण प्राप्त करते हैं। और साथ ही साथ उसमें अगर किसी भी तरह की त्रुटि है तो उसको कैसे सही कराना है, कैसे उपस्थिति होगी, पूरी डिटेल वहाँ पर लेटर में दी जाती है।
प्रशिक्षण का।
आयोजन जिला स्तर पर किया जाता है। जिला स्तर पर कोई एक स्थान निर्धारित किया जाता है जहाँ पर सभी सुविधाएँ उपलब्ध हों। देखिए, अगर हम जनपद बिजनौर की बात करें तो कितनी अच्छी पार्किंग यहाँ पर बनाई गई है। आसानी से कर्मचारी अपने वाहन को यहाँ पर खड़ा करके जो भी निर्धारित कक्षा कक्ष है उसमें जा सकता है। लेकिन उससे पहले सूची देखनी होती है, वो सूची मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ। इस सूची को आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो ब्लॉक है, यहाँ पर ब्लॉक के बारे में भी दिया गया है, किस ब्लॉक में आपको प्रशिक्षण लेना है और किस ब्लॉक में कौन से कक्ष में आपको जाना है, उसकी कक्ष संख्या भी यहाँ पर दी गई है। किस दिन आपका प्रशिक्षण है और किस कक्ष में आपको जाना है, पूरी डिटेल यहाँ पर जो सूची है उसमें मिल जाती है और कर्मचारी इसे देखकर आसानी से अपने निर्धारित कक्षा कक्ष में चले जाते हैं। तो बहुत ही अच्छी सुविधा आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ज़िला बिजनौर में बहुत ही अच्छी सुविधा यहाँ पर की गई है, जिससे कर्मचारियों को किसी भी प्रकार की असुविधा न हो।
सूची को देखकर कर्मचारी निर्धारित कक्षा कक्ष की ओर चले जाते हैं। सबसे पहले वो यहाँ पर देखते हैं कि मेरा कौन से ब्लॉक में प्रशिक्षण है, तो उस ब्लॉक को यहाँ पर वो सर्च करते हैं और उसके बाद जब उन्हें ब्लॉक मिल जाता है तो निर्धारित कक्षा कक्ष से पहले ही वहाँ पर उनकी अटेंडेंस के लिए रजिस्टर रखा होता है, तो निर्धारित कक्षा कक्ष में जाने से पहले वहाँ पर अटेंडेंस करते हैं और फिर कक्षा कक्ष के अंदर चले जाते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कक्षा कक्ष के अंदर प्रोजेक्टर के माध्यम से बहुत ही अच्छे तरीके से प्रशिक्षण दिया जा रहा है। इसी तरह से प्रशिक्षण दिया जाता है और साथ ही साथ प्रोजेक्टर के अलावा भी जो मशीनें होती हैं ईवीएम के साथ में, जैसे अगर हम बात करें जो सीयू है और बीयू है और वीवीपैट है, उसके बारे में भी बारीकियों से बताया जाता है और साथ ही साथ उनका कनेक्शन कैसे किया जाता है, कैसे वोटिंग की जाती है, मॉक पोल कैसे कराया जाता है, पूरी डिटेल में यहाँ पर बताया जाता है। साथ ही साथ वोटिंग करके भी यहाँ पर दिखाया जाता है, जिससे कोई भी शंका आगे ना रहे। आप सभी की जानकारी के लिए मैं बता दूं कि मैंने आप सभी की हेल्प के लिए एक टेलीग्राम ग्रुप और एक टेलीग्राम चैनल भी बनाया हुआ है, आप उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।